टाइम का पता नहीं लगता दोस्तों, धीरे धीरे करते करते कुछ ही समय में हमने 100 tech news पूरी कर ली है और अभी भी ऐसा लगता है कि कल की तारीख में ही हमने शुरुआत की थी। तो स्वागत है आपका आज की tech news के अंदर दोस्तों, और आज हम कर चुके हैं पूरी 100 tech news. जैसे तो रोजाना कुछ नया सीखने को मिलता है और ये हमारा पहली बार है जब हम लोग बना रहे हैं यूट्यूब के ऊपर या किसी भी प्लेटफॉर्म पे आप कह सकते हैं वीडियोस जहां पे टेक्निकल रिलेटेड हम स्टफ बनाते हैं। और दोस्तों कुछ नया सीखने को मिलता ही रहता है, हर रोज कुछ नया सीखते हैं। तो हम इस सफर को आगे बढ़ाते हुए आज की न्यूज़ शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल के ऊपर नए सब्सक्राइब बटन दबा के हमारे साथ जुड़ जाइएगा। और जो हमारी पहली न्यूज़ है वो एक फ्रॉड है, आप सही सुन रहे हैं। अमेज़न पे से एक यूजर ने ऑर्डर किया था आईफोन 12 सत्तर हजार नौ सौ रुपए का, जहां पर उसको बॉक्स के अंदर मिला एक विम साबुन और एक 5 रुपए का कॉइन, वो भी शगुन का। तो आपको बता दूं दोस्तों कि जो विम साबुन है वो सत्तर हजार आठ सौ पचानवे का पड़ गया और 5 रुपए का कॉइन जो है वो कैशबैक मिल गया। तो ये सब तो फालतू की बात है, लेकिन आपको बताऊं जो ऑर्डर किया गया था आईफोन 12 उसकी जगह बॉक्स में निकला तो है ही, लेकिन सेफली यूजर ने जो है वो ओपन बॉक्स कर लिया था एजेंट के सामने ही, जहां वीडियो रिकॉर्ड हो गई थी और फिर उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम हुई नहीं, लेकिन पुलिस केस भी हो गया था, जिसके बाद पुलिस ने पता लगाया है कि जो आईफोन 12 ऑर्डर किया गया था वो 15 दिन से यूज में है, ऑर्डर करने से भी पहले, यानी 25 सितंबर से इसको यूज किया जा रहा था और अब जाके ये फोन सामने आया है और पुलिस ने पता लगा ही लिया है। तो इसका मतलब हुआ कि ये जो पूरा फ्रॉड हुआ है ये सारा का सारा सेलर की तरफ से हुआ, यानी फोन जब पैक हुआ था उससे पहले से ही फोन गायब था। यानी फ्रॉड दोस्तों काफी अलग लेवल पे जा चुके हैं। तो आप लोग सेफ रहिए और ओपन बॉक्स डिलीवरी जरूर लीजिएगा अगर आप कुछ भी एक्सपेंसिव आइटम परचेज करते हैं ऑनलाइन से। अगर ओपन बॉक्स है तो जरूर लीजिए, आप लोगों की सेफ्टी आप लोगों के हाथ में है। दोस्तों Redmi Note 11 सीरीज जो है इंडिया के अंदर काफी जल्दी हमको लॉन्च होती हुई दिख सकती है, लेकिन Note 11 जो होगा वो हमको पोको की ब्रांडिंग के नीचे देखने को मिल सकता है, जैसा कि Poco M4 Pro 5G जो है इंडिया में 9 नवंबर को लॉन्च होने वाला है। यानी कि आप लोग समझ सकते हैं कि ये फोन जो है शायद तक Note 11 हो सकता है, एस की IMEI database के ऊपर भी इसको स्पॉट किया गया है। और मैं आपको ये चीज बता दूं कि दोस्तों जो प्रो वर्जन है और प्रो प्लस वर्जन है, ये दोनों फोन हमको देखने को मिल सकते हैं Xiaomi 11i और 11i हाइपर चार्ज के नाम से। जैसा कि प्रो प्लस जो है वो 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग लाता है ओवर द प्रो वर्जन, तो हो सकता है कि हाइपर चार्ज वाला प्रो प्लस हो और जो 11i है वो हमको Redmi Note 11 Pro देखने को मिल जाए इंडिया के अंदर। और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है, ऐसा पहले भी हो चुका है। जब Redmi Note 9 5G आया था तब उस टाइम पर भी उसको Xiaomi 10i के नीचे लाया गया था। तो देखते हैं ये फोन आते हैं या फिर ये सिर्फ र्यूमर्स बन के रहते हैं या कोई दूसरे फोन इस नाम से लॉन्च होते हैं।
Redmi Watch 2 भी लॉन्च हो चुकी है दोस्तों। वैसे तो कल ही लॉन्च हो गई थी, लेकिन इसकी काफी सारी इंफॉर्मेशन नहीं आ पा रही थी, तो इसीलिए हम लोगों ने वीडियो डालनी थी, तो कल इसकी नहीं दी। लेकिन आज आपको बता दूं कि ये जो वॉच है दोस्तों, हमको Redmi Watch 2 जो है वो हमको देखने को मिल जाती है एक एमोलेड डिस्प्ले के साथ। बड़ा डायल आपको देखने को मिल जाता है, इसका स्क्वायर शेप डायल है दोस्तों। और साथ साथ बता दूं इसके अंदर आपको SpO2 sensor देखने को मिल जाते हैं और भी काफी सारे फीचर्स आपको यहाँ मिल जाते हैं। तो आपको इसकी प्राइस बता दूं, अगर आप लोग इसको लेना चाहते हैं फ्यूचर के अंदर जब ये इंडिया में आए तो ये अराउंड फोर्टी फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज के अराउंड हमको देखने को मिल सकती है। तो देखते हैं इंडिया के अंदर कब तक आती है, अभी के लिए चाइना के अंदर अवेलेबल है। OPPO Reno 7 सीरीज के स्पेसिफिकेशंस यानी कि र्यूमर्ड स्पेसिफिकेशंस सामने आ रही है, जहां पे मैं आप लोगों को बता दूं कि इस फैमिली के अंदर एक नया मेंबर जुड़ने वाला है जिसका नाम है OPPO Reno 7 SE। जी आप लोग सही सुन रहे हैं, ये जो फोन है हमको बेस वेरिएंट देखने को मिल सकता है इस सीरीज का, जहां पे Reno 7 और 7 Pro के आगे वाले वेरिएंट्स होने वाले हैं। आपको मैं बता दूं दोस्तों, जो SE वाला वेरिएंट है वहां पे हमको देखने को मिलने वाला है MediaTek Dimensity 920 का चिपसेट। इसी के साथ आपको 90 हर्ट्ज के एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाली है। इसके अंदर 64 मेगापिक्सल्स का मेन कैमरा सेंसर होगा, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा होगा। और फिर आगे बढ़ते हुए आपको बता दूं Reno 7 के अंदर हमको डायमेंसिटी 1200 मिलने वाला है। इसी के साथ आपको वहां मिलने वाला है 50 मेगापिक्सल्स का मेन कैमरा सेंसर, 16 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, 90 हर्ट्ज की ओलेड डिस्प्ले। और इसी के साथ अब लास्ट जो है वो होता है 7 Pro, जहां पे आपको मिल जाएगा स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का चिपसेट इसको फीचर करता हुआ, और उसी के साथ आपको 50 मेगापिक्सल्स का मेन कैमरा सेंसर यहां भी मिलेगा। उसी के ऊपर दोस्तों 64 मेगापिक्सल्स की अल्ट्रा वाइड कैमरा सेंसर। तो आप काफी अच्छी फोटोज अल्ट्रा वाइड में इस फोन में ले पाएंगे। और साथ साथ बता दूं आपको 32 मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा यहां मिलने वाला है, तो आप काफी अलग लेवल की फोटोज इससे ले पाएंगे, 120 हर्ट्ज की ओलेड डिस्प्ले। अब देखने वाली बात यह होगी जो र्यूमर्ड स्पेसिफिकेशन से ये कितनी सच होती है, कितनी ऑन द पॉइंट, या फिर कुछ अलग निकल के आ जाता है। कुछ तो इंप्रूवमेंट अब देखने को हमको लग रहा है Reno 6 सीरीज के ऊपर। तो दोस्तों iQOO 9 जो है वो हमको काफी जल्दी लॉन्च होता हुआ दिख सकता है, एज की इसको IMEI database के ऊपर स्पॉट किया गया है, यानी कि ये जो फोन है हमको लॉन्च होता हुआ दिख सकता है अगले साल के जनवरी मंथ में। जी हाँ, आप लोग सही सुन रहे हैं, या फिर उससे पहले हमको दिसंबर के अंदर भी लॉन्च होता हुआ दिख सकता है, क्योंकि अब iQOO भी रेस में दौड़ना शुरू कर चुका है, तो ज्यादा इंप्रूवमेंट हमको 8 के मुकाबले शायद देखने को ना मिले, लेकिन ये फोन जो है हमको काफी जल्दी लॉन्च होता हुआ दिखने वाला है। तो कैसी लग रही है आपको आज की खबरें? अगर पसंद आ रही है दोस्तों तो लाइक कीजिए। कौन सी खबर सबसे अच्छी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों चैनल के ऊपर नए हैं सब्सक्राइब बटन दबाइए, बेल आइकन दबाइए, ऑल पे सेट कीजिए और हमारे साथ जुड़ जाइए, सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलेगी। पिक्सल 6 के लॉन्च होते ही गूगल लग गया है अपने काम के ऊपर, यानी कि उसने पिक्सल 7 के लिए एक नया चिपसेट बनाना शुरू कर दिया है जो कि टेंसर चिपसेट का सेकंड जनरेशन हो सकता है, और ये हमको अगले साल लॉन्च होते हुए दिखना ही वाला है। लगभग आपको पता लगा ही है कि नवंबर के अंदर अगले साल ये लॉन्च हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि काफी अलग इंप्रूवमेंट यहां भी हमको देखने को मिल सकता है, एज की इस टाइम पर टेंसर चिपसेट जो है वो काफी अच्छी परफॉर्मेंस एंड्रॉयड में अब तक की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है, जहां पर उसने जो जीपीयू है वहां पर तो उसने स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट और मैंने आपको बता ही रखा है कौन कौन से चिपसेट्स को उसने बीट करा है, तो बार बार बताने का मतलब नहीं, लेकिन काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस हमको अब सेकंड जनरेशन टेंसर में देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों फेसबुक का नया नाम अनाउंस हो चुका है जो है meta. जी हाँ, आप लोग सही सुन रहे हैं, फेसबुक कंपनी का अब नया नाम हो चुका है meta. लेकिन आपको मैं बता दूं कि फेसबुक ऐप का नाम चेंज नहीं होने वाला, वो फेसबुक ही रहेगा। और इसी के साथ बता दूं कि meta जो है metavarse के ऊपर कंसंट्रेट करके बनाया गया है और metavarse इनकी तरफ से होने वाला है। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और जो भी अदर ब्रांड्स कंपनीज फेसबुक के अंदर आती है उन सभी को metavarse के अंदर लाया गया है। तो कुछ नई चीज कर रहा है फेसबुक और देखते हैं ये किस तरीके से रिजल्ट निकाल के देता है या फिर वही पुरानी वाली गलतियां करते रहेंगे। फेसबुक लॉन्च करने वाला अपनी नई स्मार्ट वॉच दोस्तों, meta लॉन्च करने वाला अपनी नई स्मार्ट वॉच दोस्तों। फेसबुक अभी तो जुबान पे है, कुछ टाइम लगेगा, हम भी भूल जाएंगे फेसबुक को, meta meta कहेंगे। लेकिन लॉन्च करने वाला नई स्मार्ट वॉच को, जहां पे दोस्तों आपको एक सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है, फ्रंट फेसिंग कैमरा है, जहां पे आपको एक नॉच में देखने को मिलने वाला है। तो रेंडर्स इमेजेस आ रही है, ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं मिली है, लेकिन हो सकता है और ला भी सकते हैं दोस्तों। टेक्नोलॉजी काफी अच्छी हो चुकी है और ये जो है वॉच हमको लॉन्च होती हुई दिख सकती है अगले साल के स्टार्टिंग में, यानी जनवरी फरवरी में हमको ये लॉन्च होती हुई दिख सकती है। आपके स्मार्टफोन में व्हाट्सएप काम करना बंद कर देगा। जी आप लोग सही सुन रहे हैं, इसके लिए कंडीशन है, अगर आपके स्मार्टफोन का जो एंड्रॉइड वर्जन है, अगर आप एंड्रॉइड यूजर हैं तो ही दोस्तों वो 4.1 से नीचे है अगर एंड्रॉइड वर्जन, तो आपके फोन में व्हाट्सएप नवंबर फर्स्ट के बाद से काम करना बंद कर देगा, यानी ओपन भी नहीं होगा। और मैं आपको बता दूं, अगर आप उससे बचना चाहते हैं तो या तो चैट हिस्ट्री का बैकअप बनाइए, दूसरे डिवाइस पे स्विच होइए, या फिर अपडेट कीजिए। अगर आपके फोन में अपडेट है तो जाके सेटिंग्स में चेक कीजिए, जरूर आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा। porsche taycan electric India में लॉन्च होने वाली है दोस्तों। जी हाँ, आप लोग सही सुन रहे हैं, ये होने वाली है चौथी प्रीमियम कार मेकर ब्रांड जो कि इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल लेके आने वाली है। इससे पहले मर्सिडीज, ऑडी और जैगुआर ने अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इंडिया में उतार दिए हैं। अब ये जो है दोस्तों हमको 12 नवंबर को लॉन्च होती हुई दिखने वाली है इंडिया के अंदर। और मैं आपको बता दूं कि जो इसकी प्राइसिंग है वो किस तरह से निकल के आती है। जो porsche taycan है वो आपको 77 लाख के अराउंड देखने को मिल जाती है और उसी के साथ इसके अगला वर्जन आता है टाइकन टर्बो, तो वो आपको देखने को मिलता है दोस्तों 79 लाख 30,000 के अराउंड। और उसी के साथ जो टॉप वेरिएंट है, यानी कि सबसे ऊंचा वेरिएंट, वो हमको देखने को मिलता है टर्बो एस के नाम से, और वो जो है आपको मिलता है one crore thirty eight lakh fifty two thousand का। तो अगर आप लोग चाहते हैं इनको परचेज करना तो 12 नवंबर इसकी डेट है जब इंडिया में लॉन्च हो जाएगी और फिर शायद प्री बुकिंग वगैरह भी स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप लोगों को उड़ने का शौक है तो आप भी उड़ पाएंगे दोस्तों।
उड़ने वाली कार में बैठ के। जी आप लोग सही सुन रहे हैं, Flying Car है, लेकिन एक डीआईवाई होममेड कार है दोस्तों, मैं आपको बता दूं जो कि उड़ती है। 85 केजी इसका वेट है और 95 केजी के एक पर्सन को ये उड़ा के ले जाएगी। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो है इस कार का नाम जेटसन 1 है और ये हमको 2022 से प्रोडक्शन में देखने को मिल जाएगी। इसकी प्राइस अराउंड 68 लैक्स आपको देखने को मिल जाएगी। अगर ये इंडिया में आती है तो ग्लोबल लॉन्च इसका होने वाला है काफी जल्दी। और मैं बता दूं दोस्तों, ये जो कार है आपको भी पंख फैला के उड़ने का मौका जरूर देगी। तो अगर आप लोग इसको लेने की सोच रहे हैं, अगर आप लोग एक्साइटेड है, कुछ भी है नहीं भी सोच रहे लेने की, तो भी कमेंट करके बताइए कैसी लग रही है आपको, इसकी इमेजेस भी देखने को मिल रही होगी। तो आज के लिए दोस्तों इतनी ही खबरें थी। आपको कौन सी खबर सबसे अच्छी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और आपको कैसी कैसी वीडियोस चाहिए वो भी आप हमें बता सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अब हम tech news को थोड़ा पॉज करने वाले हैं और हो सकेगा तो वीक के एंड डे पे हम लाने वाले हैं वीक न्यूज, और शायद उसको कुछ नया नाम भी दे दे, तो आपको जरूर हम जल्दी बता देंगे अगर ऐसा कुछ करने वाले हैं तो। और साथ साथ बता दूं, अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, चैनल के ऊपर नए सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि डेली वीडियोस हम लाते रहते हैं, तो बेल आइकन पे दबा लीजिएगा ताकि चैनल की सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। हम आपसे कल फिर मिलेंगे, बाय।